chutney तो आप सबने बहुत तरीके की खाई होगी, कई तरीके की chutney की रेसिपी मेरे चैनल पे भी अपलोडेड है। आज जिस chutney की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस और खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है। सबसे अच्छी बात यह है, कम तेल में बनी होने के बावजूद आप इसको महीनों स्टोर करके रख सकते हैं। तो hello everyone, welcome back to my channel happy vibes hashtag Kanchan. तो देर ना करते हुए आज की इस रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। इस रेसिपी का मेन हीरो ये curry patta है। एक बंच curry patta मैंने लिया है और curry patta तो आप सबको पता है कि गुणों का भंडार होता है। इसमें बहुत ज़्यादा magnesium, iron, calcium, even vitamin C, A, ये सारा चीज़ें अवेलेबल होती हैं जो कि हमारे स्किन और बालों के लिए काफ़ी अच्छी होती है। curry patta को अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है और पैन में थोड़ा सा Oil डाल के इस curry patta को हमें रोस्ट करना है। तो ये curry patta मेरा एक दिन पुराना था, इसलिए इसमें थोड़ा सा कलर आ गया है। जितना ज़्यादा फ्रेश curry patta रहेगा ना, उतनी ही ज़्यादा टेस्टी ये chutney बन करके तैयार होगी। तो इसको आपको स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको रोस्ट कर लेना। थोड़ा सा ढक करके दो से तीन मिनट मैंने पका लिया है और उसके बाद फिर मीडियम फ्लेम करके इसको अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। तो इसमें कुछ चीज़ें और पड़ेंगी जिनको स्टेप बाय स्टेप हम डालेंगे। तो सेम पैन पैन में मैंने थोड़ा सा Oil डाल लिया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधी कटोरी मूंगफली। मूंगफली से थोड़ी सी chutney की क्वांटिटी भी ज़्यादा हो जाएगी और इससे एक बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। साथ ही मैंने सात से आठ कलियाँ लहसुन की डाला है। इसके बाद मैं डालूँगी इसमें सात से आठ लाल मिर्ची। आप चाहे तो हरी मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं या फिर चिली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इन सबको अच्छी तरीके से भुनेंगे मीडियम फ्लेम पे और इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है आधी कटोरी से थोड़ा सा कम सफ़ेद तिल। आप चाहें तो आपके पास अगर इनमें से कोई चीज़ ना हो, सफ़ेद तिल ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, बट डालेंगे तो ये और ज़्यादा न्यूट्रिशियस बनेगी। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके मैंने इसमें डाल दिया है सूखा नारियल। सूखा नारियल लगभग आधी कटोरी से थोड़ा सा कम ये भी था। अगर चम्मच से बोलें तो लगभग तीन टेबल स्पून मैंने नारियल डाला है। इसके बाद इसमें डाल दिया थोड़ी सी हींग, आधी टीस्पून हींग डाल दिया। और ये इसके बाद जो curry patta हमने फ्राई करके रखा था वो इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको रखेंगे ठंडा होने के लिए। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा फिर इसके आगे का प्रोसेस करेंगे। स्पेशली मूंगफली काफ़ी अच्छी तरीके से ठंडी हो जानी चाहिए। अगर वो ज़रा भी गर्म रहेगी तो अपना Oil रिलीज़ कर देगी ग्राइंड करते समय और पाउडर की जगह हमारा पेस्ट बन जाएगा इस chutney का। तो ग्राइंडर में मैंने ये सारी चीज़ें डालने के बाद अब इसमें डालेंगे नमक। तो एक टीस्पून भर के मैंने नमक डाल दिया है और लगभग one and half table spoon आमचूर डाल दिया है, क्योंकि बिना खटाई के तो chutney होती ही नहीं है, तो इसलिए आमचूर डालना ज़रूरी है। और इसको कोर्स ग्राइंड करेंगे, इसका पेस्ट नहीं बनाएंगे। तो देखिए दरदरा सा इसको पिस लिया है और ये बहुत ही अच्छी chutney बन करके तैयार हो चुकी है। और इसको फिर मैंने कटोरी में निकाल लिया है और जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए ना, फिर इसको आपको एक कांच के जार में भर के आपको इसको रख देना है। आपको फ्रिज, इसको अगर ये पूरी तरीके से ठंडा है तो आप आराम से 10 से 15 दिन बिना फ्रिज के इसको बाहर रख सकते हैं। उसके बाद आप चाहें तो इसको फ्रिज में डाल दीजिए। तो देखिए बन गई हमारी करी पत्ते की चटनी। इस चटनी को आप कई तरीके से खा सकते हैं, पराठे के साथ, रोटी के साथ, इवन अगर आप लच्छा पराठा वगैरह बना रहे हैं ना तो उसमें आप इस पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। साउथ इंडियन डिशेज़ में तो ये बहुत अच्छी तरीके से जाएगी, इडली डोसा के साथ। इवन आप अगर सैंडविच वगैरह पसंद करते हैं ना तो सिंपल ब्रेड को आप सेक करके उसमें भी इस पाउडर को डाल करके खाइए, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ये चटनी लगती है। डेली लाइफ में curry patta का इस्तेमाल हम कम कर पाते हैं, तो आप इस तरह से चटनी बना करके रख लीजिए और curry patta के जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं ना उनको अपने डाइट में शामिल कीजिए। और ये चटनी हमारे हेयर, स्किन और इवन डायबिटिक पेशेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसमें इतने सारे चीज़ें पड़ी हैं ना जो कि हमारी बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई है। कहीं पे भी पसंद आई है तो लाइक करना ना भूलें और कमेंट एक छोटा सा ज़रूर डालें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पे नए हैं और कंटेंट पसंद आ रहा है तो please subscribe to my YouTube channel. मैं इसी तरह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.